20 नवंबर से देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट, शुभ और मांगलिक कार्यों पर खर्च होंगे। बृहस्पति आपकी शिक्षा, धन कमाने, विवाह, दाम्पत्य जीवन और संतान सुख के कारक हैं। इन सभी में आपको सफलता मिले, इसके लिए जोधपुर आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र ने गुरु शक्ति कवच का निर्माण किया है, जिसे सभी राशि वाले लोग धारण कर सकते हैं। इसके लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ सुरेश श्रीमाली और आप देख रहे हैं ट्रांजिट स्पेशल यानी गोचर स्पेशल कार्यक्रम। आज हम बात करेंगे देवताओं के गुरु बृहस्पति अपनी राशि बदल रहे हैं, आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये तो बताएँगे बताएँगे, लेकिन देवताओं के गुरु बृहस्पति के बारे में पहले कुछ जानना जरूरी है, तब आपको इस कार्यक्रम की इंपॉर्टेंस पता लगेगी। प्रिय साथियों, मनुष्य के जीवन में चार मुख्य कर्म होते हैं। पहला होता है शिक्षा और दीक्षा प्राप्त करना, यानी पढ़ाई लिखाई करना। और जब बच्चा पढ़ाई लिखाई कर लेता है, कोई नौकरी करता है, कोई व्यापार करते हैं, कोई प्रोफेशन से जुड़ते हैं, और जब ये बात पक्की हो जाए कि बच्ची जॉब कर रही है, अपने पैरों पर खड़ी हो गई है, बेटा अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, तो उसके ब्याह की बात चलती है, यानी शादी। शादी होने के बाद मैरिटल लाइफ अच्छी रहे, अच्छी रहे और उसका घर परिवार बस जाए, संतान उत्पत्ति हो जाए। तो ये चार मुख्य कर्म है। इसके अलावा बाकी सारी चीजें जीवन में सेकेंडरी होती है जो चलती रहती है। प्रिय साथियों, कितनी मजे की बात है कि ये चारों इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो, इंपॉर्टेंट काम देवताओं के गुरु बृहस्पति के पास है। अगर आपकी जन्म Kundali में बृहस्पति अच्छी पोजीशन में, निश्चित रूप से ये चारों चीजें आपको सुख देगी। और बृहस्पति कमजोर है तो ये चारों का सुख अधूरा रहेगा और किसी का ज्यादा अधूरा रहेगा, किसी का कम अधूरा रहेगा। इस बार देवगुरु बृहस्पति 20 नवंबर 2021 को रात को ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट के बाद कुंभ राशि में चले जाएँगे। अमूमन तेरह महीने तक एक राशि में रहने वाले बृहस्पति इस बार मात्र तेरह अप्रैल 2022 तक इसी राशि में रहेंगे और बाद में वो मीन राशि में चले जाएँगे। वो एक इंपॉर्टेंट और अलग वीडियो है जो हम अप्रैल महीने में देंगे, लेकिन आज की बात जो है वो तेरह अप्रैल 2022 तक इसी राशि में रहेंगे। प्रिय साथियों, 20 नवंबर 2021 से 2 जनवरी 2022 से ये धनिष्ठा नक्षत्र में, नक्षत्र में रहेंगे, जो कि मंगल का नक्षत्र है और गुरु और मंगल मित्र है। आप सबके लिए खुशी की खबर है। 2 जनवरी से 2 मार्च तक ये शतभिषा नक्षत्र बनाएँगे, जो कि राहु का नक्षत्र है। ये एक अज्ञात भय देता है क्योंकि गुरु राहु शत्रु है। और 2 मार्च से लेकर 13 अप्रैल 2022 तक ये पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र बनेंगे, जो कि गुरु का खुद का नक्षत्र है। मेरे प्रिय साथियों, जब हम जन्म Kundali देखते हैं तो हमारे पंडित जी कहते हैं, वाह, बड़े राजयोग हैं आपकी Kundali में। राजयोग है, पर राजयोग काम क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि राजयोगों की जो डिग्री है या उनकी जो दशा है वो सही टाइमिंग पर नहीं आती है। इस वजह से वह व्यक्ति कितना ही मजा हुआ कलाकार क्यों ना हो, सही बॉल आए पर आपकी टाइमिंग सही नहीं है तो आप ना छक्का मार पाएंगे, चौका नहीं मार पाएंगे और बल्कि आउट हो जाएंगे। और कितनी भी शानदार बॉल और आपकी टाइमिंग अच्छी हो तो वो बाउंड्री के पार पहुंच जाता है, यानी टाइमिंग। इसलिए आपकी Kundali में देवगुरु बृहस्पति 25, 26, 27 डिग्री के ऊपर है तो वो एंड में जाकर रिजल्ट देंगे। लेकिन अगर बृहस्पति 10 से 20 डिग्री तक है तो युवा रहेंगे, आपको पूरे रिजल्ट मिलेंगे। 10 डिग्री तक है तो वो बाल्य अवस्था है, इसलिए वो प्रॉपर रिजल्ट देने में समय लगता है। मेरे प्रिय साथियों, माता भवन भूमि वाहन शुभ और मांगलिक कार्यों पर खर्च करना, ऐसे नए व्यापार को शुरू करना, विवाह होना, दाम्पत्य जीवन अच्छा चलना, prosperity, happiness, love and affection, peace and harmony, ये सब कुछ देवताओं के गुरु बृहस्पति देते हैं। इसलिए बृहस्पति का यह राशिफल आपके लिए किसी यादगार सफर से कम नहीं है। प्रिय साथियों, हम इस राशिफल में बात करेंगे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक का आपका हाल देवताओं के गुरु बृहस्पति के नजर से कैसा रहेगा। आइए देवताओं के गुरु बृहस्पति की विशेष जानकारी के बाद अब बात करते हैं कि अगर आपकी राशि धनु है तो आपके लिए राशि परिवर्तन कैसा रहेगा। सबसे पहले देखिए, गुरु आप ही की राशि के लॉर्ड हैं और फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर थर्ड हाउस, जो कि आपके डिग्निटी, आपके ऑरा, भाई बहन, पराक्रम का घर है, वहां पर विराजमान रहेंगे। प्रिय साथियों, यहां पर गुरु आपके भाई बहन के साथ रिश्ते आपको अच्छे बनाने पड़ेंगे। उनके साथ कुछ भी अपेक्षा रखना बेटर है कि उनकी अपेक्षाओं पर खरे उतरने की कोशिश करें। अपने पराक्रम, अपनी डिग्निटी, अपने बिहेवियर पर आपको विशेष ध्यान ध्यान देना पड़ेगा। और वहीं गुरु की पांचवी दृष्टि सेवंथ हाउस पर है। जिनका विवाह नहीं हुआ है विवाह के योग बनेंगे, विवाह हो चुका है संतान के योग बनेंगे। पति पत्नी में कोई बिखराव है, तनाव है, वो वापस बॉन्डिंग के रूप में आगे बढ़ेंगे। पति पत्नी दोनों हैं, प्रोफेशनली आगे बढ़ना चाहते हैं, नया काम शुरू हो सकता है, बिजनेस पार्टनर मिल सकते हैं, बिजनेस में तरक्की हो सकती है। वहीं सातवीं दृष्टि नाइन्थ हाउस पर होने से आप अपने काम को इतना परफेक्ट करिए कि भाग्य खुद ब खुद आपका साथ दे। और स्पिरिचुअलिटी, दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म, किसी साधना में आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और नौवीं दृष्टि इलेवंथ हाउस पर है, यानी आमदनी के घर पर है, इसलिए नए सोर्सेज इनकम के जनरेट होंगे। बिजनेस में विस्तार के लिए पैसों का नुकसान मत होने दीजिएगा। गलत लोगों की कंपनी, गलत लोगों से दूर रहिए। प्रिय साथियों, अगर आप अपने बिजनेस के लिए दुकान, ऑफिस, फैक्ट्री लेना चाहते हैं, नई टेक्नोलॉजी लेना चाहते हैं, नए लोगों को रिक्रूट करना चाहते हैं, नई जगह पर काम शुरू करना चाहते हैं, यह सब कुछ अब संभव है। वर्क प्लेस पर किसी से विवाद क्रोध में आकर कुछ गलत कर देना, रैश ड्राइविंग से नुकसान, यह सब कुछ संभव है। आप मानसिक संतुलन को बना के रखिए, मानसिक आजादी इसी से आप महसूस करेंगे। अपने फैसलों से नई सफलताएं प्राप्त करेंगे। आप अपने हर लक्ष्य को हासिल करने के लिए इच्छा शक्ति को पहले मजबूत करिए, रिसर्च वर्क करिए। हार्ड वर्क इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट स्मार्ट वर्क है, उस पर ध्यान दीजिए। और बेहतर होगा कि आप जल्दीबाजी में कोई काम न करें। आपका आलस्य, आपकी गलत सोच, गुस्सा, अहंकार, यह सब कुछ आपको तकलीफ में डाल सकता है। इसलिए आत्मसम्मान और विश्वास जरूरी है, लेकिन किसी और का आत्मविश्वास तोड़ना, आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाना अच्छा नहीं है। शत्रु आपके ऊपर हावी रहेंगे, बेवजह आपको परेशान करेंगे, लीगल कॉम्प्लिकेशन फंसाएंगे, आप ध्यान रखिए। माता, भवन, भूमि, वाहन, शुभ और मांगलिक कार्यों पर खर्च होंगे। आप अधिक खर्च से बचने के लिए बुद्धिमानी दिखाइए। माता के स्वास्थ्य पर थोड़ी तकलीफ आ सकती है, लेकिन उन्हें धार्मिक यात्राएं करवाएं, ईश्वर का आशीर्वाद मिलेगा और कल्याण जरूर होगा। Love partner, life partner, business partner में आपको पार्टनरशिप को अगर अच्छे ढंग से बनाना है तो छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़ा, कड़वाहट को दूर कर दीजिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आलस्य को दूर भगाना पड़ेगा और तभी आपकी कड़ी मेहनत सफलता देगी। गुरुवार के दिन सात हल्दी की गांठ को विधिवत तरीके से पूजा करके पीले कपड़े में बांध दीजिए। ओम ब्रीम बृहस्पति नमः मंत्र का जाप करिए। हो सके तो पीली चीजों का दान करिए, चाहे वो पीले कपड़े हो, फल हो, पुष्प हो, इसका दान करना चाहिए। <clears throat> इसके साथ हमने गुरु शक्ति कवच का निर्माण किया है, जिसे आपको जरूर प्राप्त करके गले में धारण करना चाहिए। इसके साथ प्रिय साथियों, स्टडी मटेरियल, यूनिफॉर्म, इसे डोनेट करना चाहिए। जरूरतमंद की मदद शिक्षा के क्षेत्र में आपको जरूर करनी चाहिए। मैं आपको शुभकामना देता हूं। मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो टेलीफोनिक अपाईंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपाईंटमेंट के द्वारा ये जानकारी ली जा सकती है। स्वस्थ, मस्त और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। 20 नवंबर से देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। माता, भवन, भूमि, वाहन, इन्वेस्टमेंट, शुभ और मांगलिक कार्यों पर खर्च होंगे। बृहस्पति आपकी शिक्षा, धन कमाने, विवाह, दाम्पत्य जीवन और संतान सुख के कारक हैं। इन सभी में आपको सफलता मिले, इसके लिए जोधपुर आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र ने गुरु शक्ति कवच का निर्माण किया है, जिसे सभी राशि वाले लोग धारण कर सकते हैं। इसके लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।